दोस्तों, मैं हूं dr musharraf husain और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि dengue की जो रिपोर्ट है उसको कैसे पढ़ा जाए, क्योंकि बहुत बार डॉक्टर कभी आपको प्लेटलेट्स लिखता है, कभी वो NS1 antigen की रिपोर्ट कराने के लिए बोलता है, कभी वो सीरोलॉजी यानी कि IgM and IgG antibodies कराने की बात करता है। तो ये इतनी सारी जांचें क्यों, और क्या किसी एक जांच से dengue बुखार का पता नहीं लगता? क्या इनकी अलग-अलग कोई सिग्निफिकेंस है और इसका मतलब क्या होता है? हालांकि ये बड़ा कंफ्यूजिंग रहता है एक पेशेंट के लिए कि कब IgM पॉजिटिव होता है और कब IgG पॉजिटिव होता है और NS1 antigen positive होता है, तो उसका क्या मतलब होता है। मैं आपको सरल शब्दों में इस रिपोर्ट को पढ़ने का तरीका बताने की कोशिश करूंगा, तो मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। एक्चुअल में, अ, प्लेटलेट्स के बारे में सारे लोगों को पता है कि 1.5 लाख तक जो प्लेटलेट हैं वो नॉर्मल मानी जाती हैं, और अगर इससे कम होती हैं प्लेटलेट्स तो उसको, अ, ये माना जाता है कि इस मरीज़ को, अ, dengue हो सकता है, क्योंकि dengue बुखार में प्लेटलेट्स जनरली कम हो जाती हैं। इसको थ्रोम्बोसाइटोपिनिया के नाम से भी जानते हैं। तो ये एक नॉर्मल जांच है, ये सबको पता होता है। लेकिन जो स्पेसिफिक जांच करते हैं उनमें सबसे पहली जांच होती है NS1 antigen और फिर एक dengue सीरोलॉजी यानी कि IgG और IgM जांच कराते हैं। तो अगर केवल NS1 antigen जांच पॉजिटिव है और IgM और IgG antibody दोनों निगेटिव आते हैं तो इसका मतलब है कि मरीज़ अभी अर्ली dengue इन्फेक्शन की फेज़ में है, यानी कि उसको अभी-अभी इन्फेक्शन हुआ है dengue बीमारी का। लेकिन अगर NS1 antigen के साथ IgM भी पॉजिटिव आता है लेकिन IgG negative होता है तो ये एक्यूट फेज ऑफ इन्फेक्शन है, यानी कि इस समय तक मरीज़ को काफ़ी हद तक अच्छे सिम्टम्स आने लगते हैं और मरीज़ के अंदर जो है वो IgM antibodies develop होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर NS1 antigen negative है और IgM antibody positive है लेकिन IgG antibody भी निगेटिव है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि मरीज़ dengue निगेटिव हो गया है, बल्कि मरीज़ dengue बीमारी की मिड फेज की एक्टिव स्टेज में होता है और यहाँ पे मरीज़ को थोड़े से सिम्टम्स जो है वो सबसाइड होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर मरीज़ को NS1 antigen तो निगेटिव है मगर IgM and IgG दोनों ही एंटीबॉडी पॉजिटिव रिपोर्ट आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि अब मरीज़ जो है वो लेट फेज ऑफ इन्फेक्शन में है, यानी कि बीमारी ठीक होने की तरफ है, बट अभी भी उसके अंदर वायरस मौजूद है, उसको हम अभी dengue निगेटिव नहीं कह सकते हैं। इसके बाद की जो स्टेज आती है उसमें अगर NS1 antigen negative है और साथ में IgM antibody भी निगेटिव हो जाते हैं मगर IgG antibody अभी भी पॉजिटिव है, तो इसका मतलब ये होता है कि मरीज़ पूरी तरह से ठीक हो गया है और ये मरीज़ को पास्ट इन्फेक्शन था IgG antibodies positive होने का मतलब ये होता है कि ये वो एंटीबॉडीज़ हैं जो मरीज़ के शरीर में लाइफ लॉन्ग रहेंगे और आगे आने वाले इन्फेक्शन को, सेम स्ट्रेन के इन्फेक्शन को बीमारी से लड़ने से बचाएंगे। तो अगर आईजीजी पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब यह है कि मरीज़ को अब dengue बुखार नहीं है, वो ठीक हो चुका है। लेकिन अगर IgM positive होता है तो इसका मतलब होता है कि अभी भी मरीज़ को dengue वायरस का इन्फेक्शन मौजूद है और वो पूरी तरीके से ठीक नहीं हुआ है। लेकिन अगर एक ही साथ NS1 antigen भी पॉजिटिव है, IgM भी पॉजिटिव है, IgG भी पॉजिटिव है, तो ये माना जाए कि मरीज़ को अभी भी करंट में एक्टिव इन्फेक्शन है जो धीरे धीरे ठीक होने की तरफ जा रहा है और इस समय हो सकता है उसको उसके सिम्टम्स कम होने लगे। और अगर ये तीनों ही जांचें निगेटिव आती हैं, NS1 antigen भी निगेटिव है, IgM भी निगेटिव है और IgG भी निगेटिव है, तो इसका मतलब ये होता है कि इस मरीज़ को dengue बुखार कभी हुआ ही नहीं था और ना ही अभी इस बुखार को किसी तरह का dengue का इन्फेक्शन है।
तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लोगों को शेयर करें, दोस्तों को शेयर करें, सो that ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये जानकारी मिले और इसका वो लाभ उठा सके। और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें सो that आपको सारे मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहें। धन्यवाद।